हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Magnet Brains Hindi Medium में। मेरा नाम वेदांत सिंह है और मैं हूं आप सभी का इंग्लिश एजुकेटर। तो चलिए आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम कवर करने वाले हैं Chapter नंबर 2 की एक्सरसाइजेस। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। टॉपिक दिया है ग्रुप डिस्कशन, और यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन बेसिकली ये कहता है discuss the following in groups और पेयर्स। आपको क्या करना है, हर एक चीज़ को ना जो भी टॉपिक्स दिए रहेंगे उनको आपको ग्रुप्स और पेयर्स में डिस्कस करना है। पेयर का मतलब जोड़ी और ग्रुप का मतलब आप सभी जानते हैं जहाँ सब लोग इकट्ठा बैठे रहते हैं, इकट्ठा होके। ठीक है, अब यहाँ पर ए दिया है there are no national and racial distinctions in the realm of knowledge. Like जो ज्ञान का क्षेत्र होता है ना, वहाँ पर the area of activity, realm को क्या कहते हैं, एरिया ऑफ एक्टिविटी। तो जो ज्ञान का क्षेत्र है वहाँ क्या होना चाहिए, वहाँ पे नेशनल रेशियल डिस्टिंक्शंस नहीं होने चाहिए। क्या नहीं होना चाहिए, ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। अब रेशियल डिस्टिंक्शन का मतलब ये होता है कि connected with the people's race. Like बहुत से लोग अलग अलग जगहों के रहते हैं ना, रेसेस के होते हैं। लाइक आपने कभी कभी सुना होगा कि रेशियल डिस्टिंक्शन हो रहा है कि वो इस जगह का था तो उसको यहाँ पर उन्होंने मना कर दिया, तो इसकी रिगार्डिंग तो ज्ञान में कभी इस चीज़ की बात नहीं होती। चलिए आंसर पर देखते हैं। अब आंसर का मतलब यहाँ पर यह है कि क्या मेन चीज़ आपको डिस्कस करनी है बेसिकली, उसके बारे में बता रहा हूँ। Knowledge does not see caste. जो नॉलेज होता है ना, जो ज्ञान है वो क्या होता है, कास्ट को नहीं देखता। ठीक है, कास्ट मतलब जाति। ठीक है, क्रीड को नहीं देखता है ना। अब क्रीड का मतलब क्या होता है, a statement of the basic beliefs of religious faith. Like जहाँ पे बहुत से लोग होते हैं ना जो बिलीव करते हैं रिलीजन से लेकर जुड़ाव होता है, तो उसके अंदर ये बात आती है। उसके बाद नेशनलिज्म की बात करते हैं, राष्ट्रवाद है ना, जो बहुत ज़्यादा जुड़े होते हैं राष्ट्र से, नेशन से। ठीक है, चलिए, whoever labours hard to acquire it. अब जो भी व्यक्ति, कोई भी बात हो रही है किसी की भी, जो भी बहुत प्रयास करता है नॉलेज को पाने के लिए, मेहनत करता है, कठिन परिश्रम करता है, उसी के पास नॉलेज आती है। इट गोज विथ हिम, वो क्या होता है, उसी के साथ जाती है। It requires regular studies and connections. यहाँ पर आवश्यकता पड़ती है किस चीज़ की, रेगुलर पढ़ाई। अगर रोज पढ़ोगे तो ज्ञान आपको प्राप्त होगा। And connection with the electronic media etcetera, internet. Like अब देखिए, अब यहाँ पर बात ये हो रही है कि अगर आप रेगुलर कनेक्टेड रहेंगे बुक से तो आपको नॉलेज तो मिलेगी ही मिलेगी, लेकिन इसी के साथ अगर आप बहुत अच्छे तरीके से इंटरनेट, गूगल, इन सब में चीज़ों को सर्च भी करते हैं तो आपको नॉलेज बढ़ता है, क्योंकि ये एक डिजिटल दुनिया है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑल अराउंड हमने देखा कि किस तरह से हमको टॉपिक में बेसिक एलिमेंट जोड़ के डिस्कस करना है। ठीक है, तो आप भी ग्रुप बनाइएगा और इस विषय को लेकर डिस्कस करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर दिया है B, education is must for a fruitful life.
ठीक है, अब यहाँ पर टॉपिक क्या कह रहा है कि जो एजुकेशन है, यानी पढ़ाई लिखाई जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। किस लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो हमारे लिए प्रोड्यूस करती है good results. Good result, result का मतलब क्या होता है? लाइक अच्छा फल। अगर आप पढ़ोगे लिखोगे तो आपको आगे जाके अच्छी नौकरी मिलेगी और हर एक चीज़ आपको मिलेगा जो आपके लिए आवश्यक है। एजुकेशन, अब यहाँ पर हम देखते हैं कि हमको डिस्कस करना क्या है। Actually education makes a man perfect. Education क्या करता है? आदमी को परफेक्ट बनाता है। ठीक है, it teaches us the manner of better living. ये हमको बहुत अच्छा बनाने का प्रयास करता है, साथ ही साथ हमारी लाइफ को भी बेटर करता है। It remove the negative desire of a man. ये क्या करता है? आदमी के अंदर के जो नेगेटिव डिजायर होते हैं ना, नेगेटिव चीज़ें होती है, उसको हटा देता है। It teaches us to lead a systematic life. Like हम कहते हैं हमें अच्छी ज़िंदगी जीना चाहिए तो सिस्टमेटिक होकर जीना है, तो एजुकेशन हमको सिस्टमेटिक लाइफ प्रोवाइड करती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। It also lead leads us to all around development. अब यहाँ पर देखिए, ऑल अराउंड डेवलपमेंट का मतलब ये होता है कि चाहूँ और से हमारा विकास हो। अब देखिए, बहुत से लोग ऐसे होते हैं अपनी लाइफ में जो विकास नहीं कर पाते, just because they have no education. जब अब जब एजुकेशन नहीं होगी आपके पास तो आप चाहो और से विकास कैसे कर पाओगे? ठीक है, अब fruitful life can't be imagine without education. बिना एजुकेशन के क्या होगा? आप लोगों को एक अच्छी जीवन नहीं मिलने वाला स्वाभाविक तौर पे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम आ रहे कंपोजिशन में। ठीक है, अब कंपोजिशन के अंदर क्या आता है? लेटर आता है। तो आप लोगों को लेटर दिया है, अब मैं आपको बताता हूँ कि लेटर कैसे लिखा जाता है। सबसे पहले हम क्वेश्चन पढ़ते हैं। Write a letter in about 150 words to a Japanese pen friend describing the centers of learning in ancient and medieval India. जो एंशिएंट और मेडिवल इंडिया को डिस्क्राइब करते हुए आपको क्या करना है, एक लेटर लिखना है। ठीक है, उस लेटर में आपको किसको बताना है, ये सब कुछ आपके फ्रेंड को बताना है, जो आपका फ्रेंड है उसका नाम क्या है ना, एक जब आप नाम कुछ भी चुन सकते हो, वो आपका एक दोस्त है जापान का ना, उसको बताना है। चलिए अब हम देखते हैं कैसे लिखना है। सबसे पहले तो सेंडर का एड्रेस आता है। ठीक है, वहाँ पे आप एड्रेस डालेंगे इस तरह से, आपको खुद का एड्रेस, ठीक है, जहाँ रहते हैं वहाँ, और साथ में आप चाहें तो पिन कोड भी डाल सकते हैं ना, पिन कोड भी डाल सकते हैं। ठीक है, उसके बाद आपको डेट डालनी है। ठीक है, डेट डालिए। उसके बाद आपको यहाँ पे सैल्यूटेशन, लाइक आपको यहाँ पे डालना है कि डियर कौन, आप चाहें तो यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं, फ्रेंड का जो भी नाम है वो यहाँ पे डाल सकते हैं और कॉमा लगा दीजिए। ठीक है, तो इस तरह से हमारा फॉर्मेट बनता है। ये इनफॉर्मल लेटर का फॉर्मेट है। ठीक है, अब फॉर्मल होता है तो उसका सिस्टम अलग रहता है। ठीक है, उसका फॉर्मेट अलग है, उसकी हर एक चीज़ अलग रहती है। ये इनफॉर्मल लेटर है। अब देखिए आपको क्या लिखना है। I have just received your letter and I am glad to read that you are interested in knowing about the center of learning in ancient and medieval India. अब यहाँ पर ये कहा जा रहा है बेसिकली कि I have just received your letter, मैंने अभी अभी आपका लेटर जो है वो रिसीव किया। ठीक है, I am glad to read that you are interested, मैं बहुत ज़्यादा क्या हूँ, खुश हूँ, यानी हैप्पी।
ठीक है, I am happy, बहुत ज़्यादा खुश हूँ, to read that you are interested in knowing about the centre of learning. Like तुम बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हो ना, इंटरेस्टेड का मतलब बहुत ज़्यादा जानना चाहते हो इस विषय के बारे में, है ना। क्या जानना चाहते हो तुम? तुम ये जानना चाहते हो कि क्या है सेंटर लर्निंग और एंशिएंट मेडिवल इंडिया का, लर्निंग इन एंशिएंट और मेडिवल इंडिया। लाइक जो हमारी भारत है ना, भारत का बहुत हिस्सा मेडिवल और एंशिएंट हिस्ट्री की डिपेंड करता है, ठीक है, तो उसके बारे में वो जानना चाहता है। आगे बढ़ते हैं। I am sure you must have heard about Nalanda. अब जैसे कि मेरे को पूरी तरीके से श्योर हो कि तुम जानना चाहते हो, लाइक तुमको पता ही होगा ऑलरेडी कि Nalanda यूनिवर्सिटी कौन सी है, तक्षशिला यूनिवर्सिटी कौन सी है। These were two great centre of learning. Like ये जो दो, दो सेंटर्स हैं बेसिकली, ये किसके सेंटर हैं? ज्ञान के सेंटर हैं, ठीक है। Known all over the Asia, पूरे एशिया में इसको जाना जाता है। एशिया जहाँ पे हम रह रहे हैं, ये एक कॉन्टिनेंट है। They were centre of Buddhist learning. ये क्या है? ये एक बहुत अच्छा सेंटर है। किसके सेंटर है? बुद्धिस्ट लर्निंग के। अब बुद्धिस्ट लर्निंग का मतलब ये होता है जो बुद्धिज्म से जुड़ा हुआ है ना, बुद्धिस्ट में बहुत सारे लिटरेचर लिखा गया है ना, बहुत सारा साहित्य है, तो उसकी पढ़ाई की जाती थी यहाँ पे, ठीक है। चलिए, it other aspect of Indian philosophy and knowledge. इसके अलावा इसका मतलब होता है पहलू, ठीक है, aspect of Indian philosophy and knowledge. Like जो इंडियन फिलोसॉफी है, इसके साथ जो नॉलेज है उसके बारे में भी बहुत ज़्यादा क्या होता था यहाँ पर डिस्कस किया जाता था। ऐसा नहीं है कि हर एक टॉपिक को छोड़ दिया जाता था। These two universities had large libraries. यहाँ की जो यूनिवर्सिटीज़ थी, यहाँ पे बहुत बड़ी लाइब्रेरी थी, यानी पुस्तकालय था। But unfortunately they were destroyed. पर अब क्या होता है, अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से क्या होता है कि वो डिस्ट्रॉय हो जाती हैं, है ना, बाय फॉरेन इन्वेडर्स। किनके द्वारा डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है? फॉरेन इन्वेडर्स, जो बाहर से अटैक करते हैं उनको इन्वेडर्स कहते हैं। The aim of education at these universities was not to make monks. अब देखिए यहाँ पर जो मेन जो एक टारगेट था उन लोगों का, वो क्या चाहते थे कि एजुकेशन को क्यों लाया जाए, एजुकेशन को इसलिए लाया जाए जाकि ताकि इससे क्या हो, इससे जो मॉन्क्स हैं उनको एजुकेट किया जा सके, और universities was not make monks. और मॉन्क्स तो हमको बनाना नहीं है किसी को, देखो एजुकेट तो हमको करना है लोगों को, लाइक मॉन्क्स वहाँ आएंगे, लेकिन हमको उनको एजुकेट करके मॉन्क नहीं बनाना, ठीक है, ये वाला भी पर्सपेक्टिव यहाँ पर था। They emphasized on the all around development of the personality of the student. जो ऑल अराउंड डेवलपमेंट होता है एक बच्चे का, उस पर बहुत अच्छे से फोकस करते थे। एम्फेसाइज मतलब बहुत अच्छे से फोकस करना। They not only imparted academic knowledge but taught logic, grammar and even some handicraft so that the students might earn a living respectably and settle down as a householders. अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, देखिए, they Are not imparted academic knowledge. अब देखिए क्या होता है कि यहाँ पर सिर्फ एकेडमिक नॉलेज की बात नहीं हो रही, ठीक है, यहाँ पे इम्पार्ट का मतलब होता है देना। यहाँ सिर्फ एजुकेशन के तौर पे हम एकेडमिक नॉलेज ही नहीं दे रहे हैं, बट टॉट लॉजिक, यहाँ पे हम लॉजिक हो गया, ग्रामर हो गया, ठीक है, इसके अलावा हैंडीक्राफ्ट का भी नॉलेज हम यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। That of the students might earn a living. अब क्या होता है इसके द्वारा, क्या होता है, स्टूडेंट्स क्या करते हैं, बहुत अच्छे से नॉलेज तो लेंगे ही और साथ में अर्न भी करेंगे। ज्ञान क्या करता है, आदमी को एक प्रॉफिट देने के लिए ही तो रहता है, लेकिन अग-, अगर आपके पास ज्ञान है तो ज्ञान के द्वारा आप क्या करेंगे, कोई चीज़ अर्न कर पाएंगे, पैसा है, सब कुछ है, लेकिन एजुकेशन नहीं है तो भी वो बेकार बात है। तो यहाँ पे बात यही हो रही है कि एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। And settle down as a householders, और क्या होगा उसके बाद आप हाउस होल्डर्स की तरह सेटल हो जाएंगे अच्छे तरीके से। चलिए आगे बढ़ते हैं। Indeed such was the reputation of these. अब देखिए वास्तव में, इंडीड का मतलब होता है वास्तव में, such was the reputation of these two centres of the learning that scholars from your country. Like इनकी बहुत ज़्यादा इज्जत थी, रेपुटेशन था इनका अलग अलग जगहों में, ठीक है। Two centres of learning in scholar from your country, ठीक है, and from Korea, China, Sri Lanka, Indonesia. और क्या होता था, अलग अलग देशों से क्या होता था, लोग यहाँ पे पढ़ने के लिए आते थे। अब जैसे कि यहाँ पर हो गया कोरिया, ठीक है, यहाँ हो गया चाइना, यहाँ हो गया श्रीलंका, इंडोनेशिया, तो यहाँ से भी लोग क्या करते थे, पढ़ने के लिए यहाँ पर आया करते थे। To study here and carried back the torch of knowledge to their native lands. और क्या किया जाता था, वो जो उनकी नेटिव लैंड्स है, मतलब जहाँ पे वो रहा करते हैं, नेटिव का मतलब जहाँ वो रहा करते हैं, वहाँ पर क्या करते थे, ज्ञान का प्रकाश लेकर चले जाते थे। इफ़ यू विजिट इंडिया, अगर तुम इंडिया आते हो, I will show you the remains of Nalanda, मैं तुमको Nalanda के रिमेन्स को शो करूंगा, ठीक है। चलिए, and you will have an idea of the grandeur of this place used to be. और यहाँ पर क्या होगा, आपको पता चलेगा कितनी भव्यता है इस जगह की, ठीक है। तो ओवरऑल हमने यहाँ पर लेटर देखा। अब आखिरी में क्या किया जाता है, अब आपने बॉडी लिखी, बॉडी लिखने के बाद क्या करोगे, यहाँ पर आप ऐड करोगे क्या, विथ बेस्ट विशेस, ठीक है, और आखिरी में यूअर सिंसियरली डालोगे, ठीक है, और उसके बाद जो भी आपका नाम हो, अनमोल हो, प्रभांशु, जो भी नाम हो, आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो ये लेटर राइटिंग थी, लेटर राइटिंग आपको समझ में आ गई होगी, ये इनफॉर्मल लेटर राइटिंग थी। चलिए अब इसके आगे बढ़ते हैं, कोई डाउट हो तो आप जरूर पूछ सकते हैं मेरे से। चलिए अब हम आते हैं अगले टॉपिक पे, बी, ये भी कंपोजिशन का ही पार्ट है। Prepare a speech on the importance of library in about 200 words. अब आपको यहाँ पर क्या करना है, 200 शब्दों के अंदर है ना, एक लाइब्रेरी की महत्व, महत्वता, महत्वपूर्ण क्यों है लाइब्रेरी, है ना, महत्ता, इस पर आपको एक स्पीच लिखना है ना, प्रिपेयर करना है, एक भाषण। स्पीच का मतलब होता है भाषण। Delivered at the annual function of your school, like जिसको क्या करना है वो आपको डिलीवर करना है, देना है जब एनुअल फंक्शन होगा, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर मैंने आपके लिए एक तरीका बताया कि किस तरह से आपको स्पीच लिखनी है। Dear friends, today I am going to speak about the importance of library. मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, प्रिय मित्रों, आज के दिन मैं क्या करने वाला हूँ, आपको महत्वपूर्ण हिस्सा बताऊंगा लाइब्रेरी के बारे में, या महत्व, महत्वता बताऊंगा लाइब्रेरी की, क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है। A library is a must for every institute, हर एक इंस्टीट्यूट के लिए, यानी इंस्टीट्यूट क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, स्कूल एक इंस्टीट्यूट होगा, ठीक है, अलग अलग कंपनीज भी इंस्टीट्यूट होती हैं, तो कहीं ना कहीं जो इंस्टीट्यूट है, है ना, बेसिकली इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। We are fortunate to have a good library with about three hundred books, three thousand books sorry. अब यहाँ पर क्या है, वो लोग ये कह रहे हैं कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हमारे यहाँ पर कितनी बुक्स हैं, थ्री थाउजेंड बुक्स जो हैं वो अवेलेबल है और हम क्या हैं, बहुत ज़्यादा खुश, खुश नसीब हैं, फॉर्चुनेट हैं, ठीक है, किस्मत वाले हैं। चलिए, a library has books on various subjects. अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, जो लाइब्रेरी होती है, ठीक है, has books on various subject, वहाँ पे अलग-अलग तरह के सब्जेक्ट्स की बुक्स वहाँ पे अवेलेबल है। Besides encyclopedia, dictionary, atlases and other reference books, like इसके अलावा, लाइक और भी किताबों के अलावा, इंसाइक्लोपीडिया के अलावा, है ना, डिक्शनरीज के अलावा ना, एटलसेस के अलावा भी बहुत सारी किताबें जो है यहाँ पर available. These books are very useful, ये सभी किताबें जो हैं बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। We can find information on any place. अब क्या होता है, जब इनको देखते हैं तो हर जगह की ना हमको एक जानकारी प्राप्त हो जाती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। We can find information on any place, person, building, animal etcetera. Like हम किसी भी चीज़ की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, कोई भी जानकारी, किसी की भी जानवर की, पक्षी की, पशु की, ह्यूमन की, किसी की भी जानकारी। We can also learn about events and discoveries. हम यहाँ पर जो इवेंट है, घटना है, जो खोज की गई, उन सब की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। There are books on science and geography that tells us about problems like global warming and pollution. कुछ किताबें ऐसी होती हैं साइंस की और ज्योग्राफी की जो हमको सारी जानकारी प्रोवाइड करती है, जैसे ग्लोबल वार्मिंग, पॉल्यूशन, ठीक है। चलिए, we can also find out about our body and how our organs are working. अब क्या होता है, किताबों के द्वारा ना हमको सारी जानकारी प्रोवाइड हो जाती है। अब किन किन चीज़ों की जानकारी हमको मिल जाती है, जैसे कि बॉडी पार्ट्स की, ठीक है, किस तरह से वो काम कर रहे हैं, किस तरह से उनका फंक्शन है, ठीक है। चलिए, we can learn about space and space missions. किताबों के द्वारा हमको और भी जानकारियाँ प्रोवाइड हो जाती हैं। अब अलग से जानकारी क्या है स्पेस मिशन के बारे में, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें क्या होती हैं, धरती से रॉकेट जाता है आसमान तक, तो यहाँ तक की जानकारी कैसे पहुँच रहा है, किस लिए जा रहा है, इन सब की जानकारी हमको मिल जाती है। Besides reference books, dear friends, we can have books by great writer in Hindi and English in literature section. अब लिटरेचर सेक्शन की अगर हम बात करें, लिटरेचर में हिंदी आता है, इंग्लिश आता है, ठीक है, तो दोनों सेक्शन की किताबें ना, सेक्शंस की जो किताबें होती हैं वो यहाँ पर अवेलेबल रहती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। If you like stories, we have a lot of them there. अगर आप चाहते हैं, अगर आप स्टोरीज को बहुत पसंद करते हैं ना, तो स्टोरीज की बुक्स भी यहाँ पर अवेलेबल हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। There are novels and plays, essays, but man of letters, ठीक है। If you like books on adventure, you can choose any from the section. Fortunately we have good librarian.
ठीक है, बहुत सारे लेटर्स अवेलेबल होते हैं यहाँ पर, ठीक है, जो बहुत अच्छे लोगों द्वारा लिखे हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे एसेज अवेलेबल है, ठीक है, यहाँ पे नॉवेल्स अवेलेबल है, हर एक चीज़ यहाँ पर अवेलेबल है हमारी लाइब्रेरी में। बुक्स हैं खास के एडवेंचर। एडवेंचर का मतलब क्या होता है, लाइक आपने सुना होगा कि लोग क्या करते हैं, एक यात्रा करते हैं, है ना, यात्रा में जाते हैं, लाइक डोरेमोन मूवीज़ में भी दिखाया है एडवेंचर्स, तो उनको कनेक्ट कर सकते हो आप कि कहीं पे जाना एक ऐसी यात्रा जो बहुत ही वैसी है, क्या कह सकते हो आप, एक खतरनाक भी हो सकती है, वो हो सकता है बहुत इंजॉइंग हो, है ना, तो एक adventurous life. You can choose any from that section, आप अपने सेक्शन में से कुछ भी चुन सकते हो। Fortunately we have a good librarian, और किस्मत की बात यह है कि हमारे पास एक बहुत अच्छी लाइब्रेरियन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर लिखा है she is ever willing to guide us and help us to choose a book of our liking. अब जो लाइब्रेरियन होती हैं वो हमारी बहुत अच्छे से मदद करती हैं। किस लिए मदद करती हैं? ताकि हम इजीली बुक को चूज़ कर सकें। Besides our principal as you know has introduced an open shelf system. अब जो हमारी प्रिंसिपल है उन्होंने क्या करा है, एक ओपन शेल्फ सिस्टम जो है उसको खोला है। We are free to visit the library and browse a book there. अब हम क्या कर सकते हैं, लाइक डिजिटल लाइब्रेरी है, वहाँ पे क्या कर सकते हैं, वो जाएंगे और ब्राउज़ करेंगे, उनको कौन सी किताब चाहिए ब्राउज़ करके वो निकाल लेंगे, यानी इंटरनेट में जाके सर्च करेंगे और निकल आएगा। We can also borrow. Borrow का मतलब होता है उधार लेना, ना, बोरो का मतलब होता है उधार लेना। But we must remember dear friends, library books are for all of us. अब जो लाइब्रेरी की बुक्स होती है वो हम सभी के लिए होती है, ऐसा नहीं है कि किसी व्यक्ति विशेष के लिए है, ये हर किसी के लिए है। So we must not spoil them, इसलिए हमें क्या करना चाहिए, हमको उनको बर्बाद नहीं करना चाहिए। स्पॉइल का मतलब होता है खराब करना। And we must return them by due date, और हमको क्या करना, उसको ड्यू डेट में रिटर्न करना है। Because someone else might be need of them, क्यों? क्योंकि और किसी को भी इसकी आवश्यकता हो सकती है। I am sure you will make a judicious use of library for your projects and extra reading and for extra reading. अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि अब आपको आवश्यकता पड़ेगी किस चीज़ की, यहाँ पर आवश्यकता पड़ेगी आपको लाइब्रेरी की, ऑब्वियसली। क्यों पड़ेगी? क्योंकि लाइब्रेरी के द्वारा ही तो आप लाइक बहुत सी बुक्स रहेंगी तो जानकारी एकत्रित कर पाओगे। तो यहाँ पर एक वर्ड आ रहा है जुडिशियस, इसका मतलब क्या होता है, शोइंग गुड जजमेंट, ठीक है। तो ओवरऑल क्या कहा जा रहा है, I am sure you will make a judicious use, यानी आप बहुत अच्छा यूज़ करोगे, मतलब अपने दिमाग का सही उपयोग करोगे, चूज़ करोगे कौन सी किताब आपके लिए, कौन सी किताब आपके लिए नहीं है, और लाइब्रेरी से चुनोगे, ठीक है। वो यहाँ पर कहा जा रहा है। और वो किस लिए आवश्यकता होगी उसकी, ताकि आप अपने प्रोजेक्ट और अपने एक्स्ट्रा रीडिंग कर सकें, ठीक है। तो ओवरऑल हमने यहाँ पर क्या किया, हमने ओवरऑल यहाँ पर एक कंपोजिशन का डिस्कशन किया जो कि स्पीच राइटिंग, और स्पीच राइटिंग के बाद हमने क्या देखा, देखिए स्पीच राइटिंग, ठीक है। अब स्पीच राइटिंग के बाद हम क्या देखने वाले हैं वो हम आगे आगे जाकर देखेंगे, लेकिन स्पीच राइटिंग का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यही है कि किस तरह से हमको चीज़ों को दिखाना है, किस तरह से चीज़ों को शो करना है, है ना, लिखना कैसे है। अगर आपको कोई चीज़ बतानी है किसी को तो आप कैसे एक्सप्रेस करोगे, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब हम आते हैं वर्ड स्टडी में। डिक्शनरी यूज़, यहाँ पर आपको क्या करना है, अपने डिक्शनरी को यूज़ करना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक्सरसाइज नंबर वन दिया है, look up a dictionary and find out how these words are different from one another. अब यहाँ पर आपकी किताब में दिया होगा कुछ वर्ड्स, ठीक है, उन वर्ड्स को आपको देखना है ध्यान से, और ध्यान से देखने के बाद आपको क्या करना है, उन वर्ड्स का ना मीनिंग ढूंढना है डिक्शनरी से, ठीक है। अब बेसिकली यहाँ पर मैंने क्या किया है, आप लोगों के लिए ईजी फॉर्म में वर्ड्स लिख दिए हैं। अब जैसे चैरिटी का मतलब क्या है वो देखिए, kindness towards other people, kindness मतलब अच्छाई करना किसके प्रति, दूसरों की ओर। डोनेशन का मतलब क्या होता है, देखिए, money etcetera that is given to a person और एन ऑर्गेनाइजेशन। डोनेशन का मतलब ये होता है कि हमको पैसा देना होता है उन लोगों को जो उनकी आवश्यकता होती है। अब किन लोगों की आवश्यकता होती है, ऐसे पर्सन और ऑर्गेनाइजेशंस जो गरीब हों या हो सकता है उनको स्कॉलरशिप प्रोवाइड करना हो, ठीक है। चलिए इंडोमेंट पे आते हैं। इंडोमेंट का मतलब क्या होता है, money that somebody gives to a school, a college और अनदर इंस्टीट्यूशन। अब यहाँ पर इंडोमेंट का मतलब ये होता है कि जो प्रोवाइड करते हैं हम मनी, है ना, किसी इंस्टीट्यूशन को या किसी स्कूल को या किसी ट्रस्ट को, ठीक है। तो यहाँ पर इंडोमेंट का मीनिंग ये निकल कर आता है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, आगे क्या दिया है देखते हैं। Use the word given in exercise one in the sentence of your own. अब आपको क्या करना, जो भी वर्ड्स दिए थे उन सभी वर्ड्स को ना सेंटेंस में यूज करना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Charity, she runs a local charity that gives books to children. तो हमने क्या किया यहाँ पर, चैरिटी वर्ड को यूज़ किया। कैसे यूज़ किया, हमने क्या बताया, she runs a local charity, वो क्या करती है, एक लोकल चैरिटी चालू करती है, that gives book to children. वो क्या करती है, वो चैरिटी के द्वारा क्या करती है, लोगों को किताबें देती है, ठीक है। डोनेशंस पर आते हैं। She and her family are now reliant on the food donation. उसकी, वह और उसकी फैमिली जो है बेसिकली किस पे निर्भर है, रिलायंट मतलब निर्भर है किस पर, फूड डोनेशन पे, ठीक है। तो हमने यहाँ पर डोनेशंस वर्ड का यहाँ पर यूज़ किया। इंडोमेंट, अब मैंने इंडोमेंट का मीनिंग आपको ऑलरेडी बता दिया है, तो हम आगे देखते हैं। The college has a large endowment. तो मैंने यहाँ पर क्या करा, इंडोमेंट को यहाँ पर यूज़ किया। मैंने क्या कहा कि कॉलेज के पास क्या लार्ज इंडोमेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर दिया है वर्ड स्टडी, है ना, और topic है आपका वर्ड मीनिंग, ठीक है।
एक्सरसाइज नंबर वन है write the synonyms of the words given below. आपको क्या करना है, यहाँ पे सिनोनिम्स लिखना है, समान समानार्थिक वर्ड लिखना है यहाँ पर, ठीक है। इनके ये यहाँ पे जो सेक्शन दिया है इनका, चलिए एक एक करके हम देखते हैं यहाँ पर। चलिए, डिसिप्लिन का मतलब क्या होता है, फॉलोअर। रिजॉल्व का मतलब क्या होता है, कोई भी चीज़ को सेटल करना, ठीक है। परस्यू, अब परस्यू से क्या समझते हो आप, गो आफ्टर, रन आफ्टर। तो परस्यू का एक अलग वर्ड यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हो, रन आफ्टर, गो आफ्टर की तरह भी। अब इंस्क्रिप्शन क्या होता है, कार्विंग, है ना, कोई भी चीज़ को लिखना किसी भी चीज़ पे। इंस्पायर का मतलब क्या होता है, स्टिमुलेट करना ना, किसी को और ज़्यादा एक हम बोलते हैं ना इंस्पायर किया है हमने किसी को, लाइक उसके अंदर एक भावना लाई कि वो और अच्छा काम कर सकता है, इंस्पायर करना। एटीट्यूड क्या होता है, उसके लिए एक अलग वर्ड क्या यूज़ कर सकते हो आप, फ्रेम ऑफ माइंड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, वर्ड स्टडी पे आते हैं, ठीक है। अब वर्ड स्टडी क्या है, write the antonyms of the following words. अब वर्ड स्टडी में क्या दिया था, ये एक्सरसाइज नंबर टू। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, विलोम शब्द आप जानते होंगे, उन्हीं को हम एंटोनिम्स को हिंदी में विलोम शब्द कहते हैं, वही हमको यहाँ पर ऐड करना है। रिवाइव का क्या होगा, अपोजिट क्या होगा ना, डैमेज करना, ठीक है। डैमेज मतलब किसी चीज़ को ख़त्म करना। ग्लोरी का मतलब होता है यश, और इसका अपोजिट क्या होगा, शेम और ऑब्सिक्योरिटी, ठीक है। ये दोनों वर्ड एक ही जैसे सेम है। अब शेम का मतलब क्या होता है, लाइक किसी के अंदर ऐसी भावना आती है ना कि मैंने गलत किया, तो एक एक ऐसी भावना, उसको हम शेम कहते हैं। कॉन्शियसनेस का अपोजिट क्या हो जाएगा, एंटोनिम अनकॉन्शियसनेस हो जाएगा। यहाँ पर आते हैं वेरियस मतलब बहुत सारा, और सेम का मतलब एक। लिबरलिज्म लाइक बहुत उदारवादी लोग होना ना। कंजर्वेटिव्सम कौन होते हैं, वो लोग होते हैं जो लोग बहुत ज़्यादा अपने रिलीजन हर एक चीज़ से जुड़े होते हैं ना, कल्चर से, तो एक एक जुड़ाव बहुत ज़्यादा कंजर्व होना है ना। प्रेजुडिस का मतलब क्या होता है, लाइक भेदभाव टाइप, तो फेयरनेस का मतलब एक जैसा करना। तो ओवरऑल हमने क्या करा, एंटोनिम्स कवर किए, सिनोनिम्स कवर किए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आ रहा आपका ग्रामर सेक्शन। अब देखिए ग्रामर सेक्शन में आपको क्या करना है, ग्रामर सेक्शन में दिया है study the following sentences from the lesson. आपको लेसन में से कुछ स्टेटमेंट्स को पढ़ना है। Lepa a rich region of Nalanda welcome Lord Buddha. अब यहाँ पर क्या है, जो लेपा है वो क्या करते हैं, एक रिच रीजन है, नागरिक है, कहाँ के, Nalanda यूनिवर्सिटी के। वो क्या करते हैं, स्वागत करते हैं किनका, लॉर्ड बुद्धा का। बी में क्या दिया है, the message of Nalanda was heard across the heard across the mountain and the ocean of the Asian mainland. अब जो मैसेज है Nalanda का वो क्या होता है, वो सुना जाता है हर एक और से, कहाँ से, एशियन मेनलैंड द्वारा सुना जाता है, माउंटेन्स द्वारा सुना जाता है, ठीक है। क्या उसका मैसेज। अब यहाँ पर आपको दो सेंटेंसेस दिए हैं जो आपको पढ़ने हैं। अब देखिए, अब आपको यहाँ पे एनालिसिस करके बताया कि क्या है वो। The first sentence given above is an active voice. जो पहला सेंटेंस यहाँ पर दिया हुआ है वो है एक्टिव वॉइस का, ठीक है। और दूसरा जो है, अब यहाँ पे जो दूसरा सेंटेंस है वो पैसिव का है। अब हम क्या करेंगे, इसको एक्टिव से पैसिव में चेंज करेंगे। तो पैसिव में कैसे चेंज किया इन्होंने, Lord Buddha was welcomed by Lepa. जो लॉर्ड बुद्धा थे लॉर्ड बुद्धा थे उनको क्या किया, वेलकम किया। किस, किसके द्वारा वेलकम किया गया, लाइक लेपा द्वारा वेलकम किया गया, उनका स्वागत किया गया। जो कौन था, एक रिच रीजन था Nalanda का, ठीक है। अब यहाँ पर कंफ्यूज होने वाली कोई बात नहीं, हम सबसे पहले एक इनकी रीडिंग कर लेते हैं कि यहाँ पर दिया क्या है, उसके बाद हम समझेंगे कि एक्टिव से पैसिव हमको कैसे चेंज करना है, ठीक है। चलिए अब अगला सेंटेंस क्या दिया है, In the passive voice, its active equivalents would be, they heard the message of Nalanda across the mountains and the ocean of the Asian mainland. अब यहाँ पर उन्होंने क्या करा, अब यहाँ पर उन्होंने बोला they heard the message, उन लोगों ने उनका मैसेज सुना, कहाँ पे, Nalanda का, across the mountains, like mountains के बाहर, ओशंस और एशियन लैंड्स में। तो ओवरऑल यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर आपको बताया गया है, कुछ सेंटेंसेस दिए हैं जो कि एक्टिव पैसिव में है। अब इन लोगों ने क्या करा, जो सेंटेंस पैसिव में उसको एक्टिव में चेंज किया और जो सेंटेंस एक्टिव में उसको पैसिव में चेंज किया, ठीक है। तो सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक्टिव और पैसिव के बारे में बताता हूँ। अब यहाँ पर एक्सरसाइजेस दी है, ठीक है। अब देखिए एक्टिव क्या होता है, पैसिव क्या होता है। एक्टिव का मतलब होता है सक्रिय और पैसिव का मतलब होता है निष्क्रिय। कोई भी सेंटेंस जब आप पढ़ते हैं ना, आपने सेंटेंस पढ़ा होगा कोई भी, आप जैसे आपने यहाँ पर पढ़ सकते हैं एम्परर अशोका इनलार्ज समाधि और सरिपुत्रा। अब ये सेंटेंस एक्टिव क्यों है, क्योंकि देखिए यहाँ पर सब्जेक्ट का सेक्शन ये होता है, वर्ब यहाँ आता है, वर्ब यहाँ आता है, ठीक है, और ये जो होता है ये होता है आपका ऑब्जेक्ट का सेक्शन। तो जो भी सेंटेंस बनाया जाता है बेसिकली सब्जेक्ट, ठीक है, फिर होता है वर्ब, इसके बाद आता है हमारा ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो तीन चीज होती है, सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर भी सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट है। अब क्या हो रहा है, जब भी हम कोई भी चीज़ को एक्टिव से पैसिव में चेंज करते हैं तो क्या होता है, ये जो ऑब्जेक्ट होता है वो यहाँ आ जाता है और सब्जेक्ट जो होता है यहाँ आ जाता है। और वर्ब के साथ क्या होता है, वर्ब में जैसे वर्ब में क्या होता है, थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब आ जाती है। नॉर्मल वर्ब से जो पास्ट टेंस का है वो चेंज होकर थर्ड फॉर्म में आ जाता है, ठीक है। अब देखते हैं कैसे। अब यहाँ पर क्या हुआ, हमने समाधि ऑफ सरिपुत्रा को यहाँ ले आए, ठीक है, और अशोका यहाँ पर आ गए, ठीक है। और यहाँ पर क्या हुआ, ये जो इनलार्ज्ड है उसके आगे वॉज लग गया, ठीक है। अब वॉज क्यों लगा, क्योंकि हमने ऑलरेडी बताया था कि वॉज है क्योंकि वो पास्ट टेंस की बात हो रही है ना, पास्ट की बात है, तो वॉज दर्शा रहा है पास्ट को। इनलार्ज क्या होता है, थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब लग रही है यहाँ पे, ऑलरेडी थर्ड फॉर्म में तो थर्ड ही लिखा है इन्होंने, ठीक है। और इसके बाद इन्होंने यहाँ पर क्या ऐड किया, बाय ऐड किया, क्योंकि रूल के अनुसार है। तो ऑब्वियसली हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि किस तरह से हमने एक्टिव से पैसिव में चेंज किया।
अब एक्टिव से पैसिव में चेंज करने का मीनिंग साफ है कि जो ये सेंटेंस है, यहाँ पर जो क्रिया है ना, ये जो क्रिया इनलार्ज करना, तो कहीं ना कहीं जो करता है अशोका जो है वो करता है, वो क्या कर रहा है, उसका प्रभाव पड़ रहा है समा-, समाधि और सारिपुत्रा पे। तो ये जो है डुअर हो गया, ओके, और ये जो हो गया रिसीवर हो गया हमारा, ठीक है। अब जो रिसीव कर रहा है वो क्या रिसीव कर रहा है, उनसे रिसीव कर रहा है कोई एक्शन, तो कहीं ना कहीं सब्जेक्ट में कोई ऐसी चीज़ मौजूद है जो बहुत एक्टिव है, लेकिन यहीं पे सब्जेक्ट की जगह में जो चीज़ मौजूद है वो समाधि और सारिपुत्रा है, ठीक है। अब वो क्या कर रहा है, वो अशोक से ऑलरेडी रिसीव कर रहा है, तो रिसीवर यहाँ आ गया, तो कहीं ना कहीं ये जो सेक्शन है आपका वो पैसिव में हो गया, ठीक है। तो ऐसी ऑल अराउंड क्वेश्चन है जिनको हमको सॉल्व करना है, बिल्कुल भी इसमें परेशान होने वाली बात नहीं है। चलिए, आचार्य दिंगनाग विजिटेड Nalanda, सिंपल है, हम इसको यहाँ पर ले जाएंगे, ठीक है, ऑब्जेक्ट यहाँ चला जाएगा, सब्जेक्ट यहाँ पर आ जाएगा, और वॉज विजिटेड बाय यहाँ पर ऐड हो जाएगा, क्योंकि रूल्स होते हैं, ठीक है। तो रूल्स के अनुसार हमने यहाँ पर बाय को जोड़ दिया और पास्ट टेंस है तो वॉज यहीं रहेगा, और थर्ड फॉर्म ऑलरेडी है ही। अब यहाँ पर जो सेंटेंस दिया है ये वाला, the revenue of hundred villages had been set apart to meet the recurring expenses. अब यहाँ पर जो राजस्व है, रेवेन्यू को क्या कहते हैं, राजस्व, तो सौ विलेजेस का जो राजस्व है, जो रेवेन्यू, उसको क्या किया गया, उसको अपार्ट करके रखा गया, अलग से रखा गया है, ताकि क्या हो, ताकि जो रिकरिंग एक्सपेंसेस, जो बार बार जो खर्चा होता है ना, उसको पूरा किया जा सके। तो अब यहाँ पर ये ऑलरेडी किस में, पैसिव में है, ठीक है, एक सेकेंड, ऑलरेडी पैसिव में है, ठीक है। तो अब हम कैसे समझ गए कि पैसिव में है, यहाँ पे हैड बीन आ रहा है ऑलरेडी, है ना, ऑलरेडी यहाँ पे थर्ड फॉर्म है, एडेड है, पास्ट पास्ट परफेक्ट का, तो हैड बीन आ रहा है, सेट, हैड बीन सेट, तो ऑलरेडी हमको समझ में आ गया कि पैसिव का सेंटेंस है। तो अब क्या हो रहा है, हमने यहाँ पर क्या करा, हमने यहाँ पर देखा कि जो भी, जो यहाँ पे जो डुअर होता है ना, यहाँ पे डुअर होता है, तो यहाँ पे डुअर मेंशन नहीं था, तो हमने डुअर को यहाँ पे मेंशन किया, ठीक है। डुअर को इसलिए मेंशन किया क्योंकि उसका प्रभाव एक्टिव में आना चाहिए ना। जब आप सेंटेंस पढ़ रहे हैं तो कहीं ना कहीं एक्टिव का, एक्टिव का मतलब क्या होता है कि डुअर का प्रभाव पड़ रहा है किसी चीज़ पे। तो यहाँ पर अथॉरिटीज़ जो है, हमने अथॉरिटीज़ को ऐड किया और बाकी सेंटेंस एज इट इज लिख दिया, ठीक है। और उसमें से सिर्फ यहाँ पे हैड बीन हटा दिया, बीन हटा दिया। क्यों? क्योंकि हम उसको चेंज कर रहे हैं वापस से उस फॉर्मेट में, एक्टिव में। पैसिव में थर्ड फॉर्म होता है, बाकी जो एक्टिव वाला फॉर्म होता है उसमें नॉर्मल वर्ब रहती है। सेकंड पे आते हैं, copper plates have been found at Nalanda. अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, जो कॉपर प्लेट्स हैं वो पाई गई कहाँ पर, Nalanda. अब किसने खोजा ये तो यहाँ मेंशन नहीं है, देखिए डुअर जो है यहाँ पर मेंशन नहीं है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या कर रहे हैं, हमने यहाँ पर ऐड किया आर्कियोलॉजिस्ट को। आप यहाँ पे आर्कियोलॉजिस्ट का दे भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे सब्जेक्ट ये बन गया, ठीक है, यहाँ पे वर्ब आ गया और यहाँ पे ऑब्जेक्ट आ गया आपका।
ठीक है, ये सब्जेक्ट हो गया, यहाँ वर्ब आ गया, यहाँ आपको ऑब्जेक्ट आ गया। तो ये जो पैसिव में था आपने इसको किसमें चेंज कर दिया, एक्टिव में चेंज कर दिया। तो आर्कियोलॉजिस्ट ने क्या करा, उन्होंने फाउंड किया था कॉपर प्लेट्स कहाँ पे, Nalanda में फाउंड किया था। अब देखिए यहाँ पर क्या किया हमने, बीन को हटा दिया। क्यों? क्योंकि हमको एक्टिव में चेंज करना है। तो एक्टिव में हम क्या करते हैं, हम थर्ड फॉर्म को लेकर नहीं चलते, पैसिव में थर्ड फॉर्म रहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये आता है the syllabus of Nalanda university was drawn up with great wisdom. अब जो सिलेबस है Nalanda यूनिवर्सिटी का, उसको क्या किया गया, drawn up like with a great wisdom, like चुना गया, बनाया गया जो उसका सिलेबस था बहुत विजडम के द्वारा। विजडम का मतलब होता है नॉलेज के द्वारा। तो अब यहाँ पे द्वारा आ रहा है, लाइक कहीं ना कहीं आप एक मीनिंग निकाल रहे हैं, भले ही यहाँ पर बाय एडेड नहीं है ना, आप देख रहे हैं यहाँ पे बाय नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं जब इसका सेंस निकल रहा है तो कहीं ना कहीं द्वारा आ रहा है, तो कहीं ना कहीं ग्रेट विजडम के द्वारा उसको ड्रॉन किया। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, हमने इसको समझा कि पैसिव का सेंटेंस। अब पैसिव में आप देखेंगे वॉज ड्रॉन अप, ठीक है, ड्रू का थर्ड फॉर्म हो गया ड्रॉन, तो यहाँ पर थर्ड फॉर्म आ रहा है, ऑब्वियसली बात है वर्ब, वर्ब का थर्ड फॉर्म आ रहा है, ठीक है, वर्ब का थर्ड फॉर्म आ रहा है। तो अब मैंने क्या करा, यहाँ पे इसको चेंज कर दिया, मैंने क्या करा, वॉज हटा दिया और ड्रू अप लिख दिया, ठीक है, ड्रू अप कर दिया और स्कॉलर्स को ऐड कर दिया जो कि सब्जेक्ट की जगह में था। और यहाँ पे ऑब्वियसली आप देख पा रहे हैं कि जो डूअर है, जो करता है, उस कर्ता का मेंशन नहीं है नाम, तो हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, हम चाहें तो यहाँ पर दे भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो ओवरऑल यहाँ पर क्या हो रहा है, हमने पैसिव से एक्टिव में चेंज किया। तो ये नॉर्मल सी चीज़ है, आपको ज़्यादा कुछ इसमें समझना नहीं है, बस एक्टिव से पैसिव और पैसिव से एक्टिव कैसे चेंज करते हैं। आपको एक्टिव से पैसिव में अगर चेंज करना है तो स्वाभाविक है आपको क्या करना होगा, आपको सब्जेक्ट को क्या करना है, जो subject plus verb plus object है, तो ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट की जगह ले जाना है और सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट की जगह ले जाना है, ठीक है। अभी आप एक्टिव और पैसिव पे ध्यान दें और इसके अलावा अगर कोई डाउट होता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसी के साथ हमारा सेशन कंप्लीट होता है और मैं आपको ये जानकारी देना चाहूँगा कि हमारे पास आप सभी के लिए हाई क्वालिटी एजुकेशन है, हम आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं मुफ्त में, और हमारे यहाँ टॉप कोर्सेज अवेलेबल हैं जैसे कि C B S E, N T S E, olympiad, C U T, spoken English, हर एक चीज़ के कोर्सेज यहाँ पर अवेलेबल हैं। आप सी बी एस ई में hindi medium, English मीडियम दोनों के क्लासेस देख सकते हैं, यूपी बोर्ड, Bihar Board दोनों की क्लासेस अवेलेबल हैं यहाँ पे, ठीक है। और बुक्स और ई बुक्स जो हैं आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। आप हमारे Link पे जाएं, Link पे जाके डिस्कस इसके रिगार्डिंग सही जानकारी आपको दी हुई है, और सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद जुड़े रहने का आपका।